आज हम बनाने जा रहे हैं pudine ki chatni. उसके लिए हमें इन चीज़ों की ज़रूरत है। हरा धनिया हमने लिया है एक कप, उसको अच्छे से वॉश कर लिया और पत्तियों को अच्छे से सुखा लिया। पुदीने की पत्तियां आधा कप, इनको भी अच्छे से वॉश कर लिया और सुखा लिया। प्याज एक मीडियम साइज का, उसको लंबा काट लिया हमने। अदरक एक टीस्पून, उसको ग्रेट कर लिया हमने। अनारदाना दो टीस्पून, दो नींबू का रस, हरी मिर्ची तीन, नमक स्वाद अनुसार या एक टीस्पून। चटनी बनाने के लिए सब चीज़ों को ग्राइंडर में डाल लेंगे। हरा धनिया डालेंगे, प्याज डालेंगे, पुदीना, अदरक, अनारदाना, हरी मिर्ची, नींबू का रस। नींबू का रस पहले नहीं निकाल के रखना, नहीं तो कड़वा हो जाता है। नमक, नमक हमने सेंधा इस्तेमाल किया। पहले इसको हम ऐसे ही ग्राइंड करेंगे, बाद में थोड़ा सा पानी मिक्स करेंगे। चटनी को हमने ग्राइंड कर लिया। अब चेक करते हैं कि पानी कितनी ज़रूरत है हमें। इसमें हम एक टेबलस्पून पानी डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालना। अब इसको फिर से ग्राइंड कर लेंगे। चटनी को हमने अच्छे से ग्राइंड कर लिया, इसका फाइन पेस्ट बन गया। अब इसको एक कटोरी में ट्रांसफ़र कर लेंगे। चटनी में हमने नींबू का रस इसीलिए डाला है ताकि इसका कलर चेंज नहीं होए। देखिए वैसे का वैसे ही ये ग्रीन कलर है। तो अब इसको एक एयर टाइट कंटेनर में रख के फ्रिज में रख देंगे, स्टोर कर लेंगे और एक हफ्ते दस दिन तक ये चटनी खराब नहीं होगी। तो ये रही हमारी आज की रेसिपी पुदीने की खट्टी चटनी। इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिए और हमें अपना फीडबैक दीजिए और हमारी इस वीडियो को शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.